नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel youth Pathshala पर। दोस्तों, इसी कड़ी में हम कल बात कर रहे थे हमारे राज, भारत के संविधान के प्रमुख स्रोतों की। दोस्तों, स्रोतों के बारे में हमने चर्चा की और हमने स्रोतों के बारे में जब चर्चा की तो दोस्तों हमने देखा कि हम यहां पर जो हमारे संविधान का जो निर्माण हुआ है वो दो प्रकार के स्रोतों से हुआ है। एक तो हुआ है दोस्तों हमारे देशी यानी कि हमारे भारतीय स्रोतों से, दूसरा दोस्तों निर्माण हुआ है वो हमारे हुआ है विदेशी स्रोतों से। तो दोस्तों स्वदेशी स्रोतों के बारे में जब हमने चर्चा की तो इस बारे में पता लगाया और इस बारे में बात की कि दोस्तों पहला जो स्वदेशी स्रोत है वो है हमारा 1928 के अंदर गठित किया गया नेहरू रिपोर्ट। दोस्तों नेहरू रिपोर्ट की सभी जो शर्तें थी, इन सभी शर्तों को दोस्तों क्या कर लिया गया, पूर्ण रूपेण समाहित कर लिया गया संविधान सभा के द्वारा। दोस्तों दूसरी बात हम बात करते हैं कि जो मैं बात करता हूं कि 1927 के अंदर दोस्तों साइमन कमीशन जब यहां आया तो साइमन कमीशन ने दोस्तों यहां पर कहा गया, साइमन कमीशन के एक सदस्य थे लॉर्ड वर्किनहेड, और लॉर्ड वर्किनहेड ने जब दोस्तों यहां पर बताया गया कि दोस्तों यहां पर कहा गया कि संविधान के बारे में भारतीय जनता या भारतीय नागरिकों को संविधान का कोई बोध नहीं है, तो उसी परिदृश्य में क्या किया गया दोस्तों कि यहां पर हमारे मोतीलाल नेहरू जो थे, कांग्रेस के वरिष्ठ व्यक्ति और संविधान के मतलब कानून के ज्ञाता, प्रख्यात विद्वान, तो दोस्तों उन्होंने इस बात को एक चैलेंज के रूप में लिया और चैलेंज के रूप में लेते हुए दोस्तों क्या किया, यहां पर जब इस बात को चैलेंज के रूप में लिया गया तो उनके द्वारा आठ सदस्यों की एक कमेटी गठित की गई और आठ सदस्यों की जब कमेटी गठित की गई तो दोस्तों उसी परिदृश्य में यहां क्या किया गया कि यहां पर एक कमेटी गठित करके और एक नेहरू रिपोर्ट यानी संविधान की प्रस्तुत रूपरेखा तैयार की गई, जिसे कहा गया नेहरू रिपोर्ट का दर्जा दिया गया। दोस्तों नेहरू रिपोर्ट जो है वो एक प्रकार से भारतीय कांग्रेस के नेताओं के द्वारा बनवाया गया संविधान का एक प्रारूप था। जब उसको अंग्रेजों के समक्ष प्रस्तुत किया गया तो उस समय अंग्रेजों ने उसको मानने से मना कर दिया। लेकिन दोस्तों खुशी की बात यह है कि यहां पर जितना भी संविधान का निर्माण हुआ है वो सारा का सारा इस संविधान के निर्माण में दोस्तों क्या किया गया, इस नेहरू रिपोर्ट को पूर्ण रूपेण क्या कर लिया गया, समाहित कर लिया गया। तो हमारा जो पहला जो स्वदेशी स्रोत था दोस्तों वो ये था कि हमारे जो स्वदेशी स्रोतों के बारे में अगर चर्चा करें तो वो है पहला स्रोत, वो है नेहरू रिपोर्ट। तो नेहरू रिपोर्ट की जितनी भी शर्तें थी, जितनी भी सिफारिशें थे, उन सभी सिफारिश को पूर्ण रूपेण मान लिया गया संविधान सभा के द्वारा। दूसरी हम बात कर रहे हैं दोस्तों, दूसरी अगर हम बात करते हैं तो दूसरी जो चर्चा करते हैं वो है हमारा भारतीय शासन अधिनियम 1945 का, सॉरी 35 का भारत शासन अधिनियम। 1935 के भारत शासन अधिनियम की जितनी भी शर्तें थी दोस्तों, उन सभी शर्तों को सामूहिक रूप से यानी पूर्ण रूपेण क्या कर लिया गया, भारतीय संविधान में समाहित कर लिया गया।
जी हां दोस्तों, जैसे कि मैं मान लीजिए उनकी कुछ शर्तों की बात करता हूं तो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना, या फिर मान लीजिए मैं आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना, तो दोस्तों इन सभी चीजों को यहां पर क्या कर लिया गया, एक्सेप्ट कर लिया गया। 1935 के भारत शासन अधिनियम के तहत सभी शर्तों को भारतीय संविधान सभा के अंदर क्या कर लिया गया, समाहित कर लिया गया। और इसी शर्तों को ध्यान में रखते हुए क्या कर दिया गया, भारतीय संसद का, भारतीय संविधान का क्या किया गया, निर्माण किया गया। इसी के साथ हम बात करते हैं विदेशी स्रोतों की, तो वे स्रोत जिन्हें हम भारतीय संविधान के निर्माण में विदेशों से प्राप्त किए गए हैं, अर्थात विदेशों के संविधानों से हमने जो एक्सेप्ट किया है उसके आधार पर हम इसे विदेशी स्रोत कह सकते हैं। तो दोस्तों पहला जो हमने एक्सेप्ट किया वो है हमारा कहां का, वो है हमारा ब्रिटेन का। ब्रिटेन के संविधान से हमने सबसे पहली चीज एक्सेप्ट की, वो की है संसदीय शासन व्यवस्था। तो संसदीय शासन व्यवस्था को हमने जो एक्सेप्ट किया है वो कहां से किया है दोस्तों, वो किया है हमने भारतीय ब्रिटेन के संविधान से। दूसरा द्विसदनात्मक शासन व्यवस्था, द्विसदनात्मक जो शासन व्यवस्था है दोस्तों ये भी कहां से ली हमने, ब्रिटेन से ली है। यहां तक कि राष्ट्रपति के कार्य करने की जो क्षमता है, कार्य करने की जो प्रक्रिया है, वो भी हमने कहां से ली है दोस्तों, ब्रिटेन से ली है। इसी के साथ मैं बात करता हूं कि यहां पर जो सब, सभा है यानी उच्च सदन निम्न सदन, इनकी जो प्रक्रियाएं हैं वो भी कहां से ली है, ब्रिटेन से ली है। दूसरा हमने बात करते हैं ब्रिटेन की, तो ब्रिटेन सॉरी अमेरिका की, सॉरी दोस्तों अमेरिका की हम बात करते हैं तो अमेरिका से हमने क्या क्या लिया है। सबसे पहली चीज हमने ली है भारत के राष्ट्रपति का जो पद है वो हमारे अमेरिका के संविधान से लिया गया। दूसरी चर्चा हम बात करते हैं तो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट की जो स्थापना है वो भी हमने कहां से ली है, वो भी हमने अमेरिका के संविधान से ली है। तीसरी दोस्तों चर्चा करते हैं तो तीसरी जो चर्चा करते हैं दोस्तों वही परिदृश्य में हम तीसरी चर्चा कर रहे थे, तो वो मौलिक जो अधिकार है वो भी हमने कहां से लिया है, अमेरिका के संविधान से। चौथा दोस्तों हम बात करते हैं कि मौलिक अधिकारों के साथ साथ ही हमने चौथी जो व्यवस्था है वो ली है न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति है, वो भी दोस्तों हमने कहां से ली है, वो भी हमने अमेरिका के संविधान से ही ग्रहण की है। और चौथा and final, last and final दोस्तों वो है हमारा रा, राज्यों में सॉरी भारत में जो वित्तीय आपातकाल आर्टिकल 360 की जो व्यवस्था है दोस्तों वो भी हमने कहां से ली है, वो भी अमेरिका से ही ग्रहण की है दोस्तों। इसी परिदृश्य में दोस्तों हमने बात की थी, इसी दोस्तों दोस्त इसी परिदृश्य में दोस्तों हम बात कर रहे थे आयरलैंड के संविधान से, तो आयरलैंड के संविधान से भी दोस्तों हमने क्या ग्रहण किया है, आयरलैंड के संविधान से नीति निर्देशक तत्व ग्रहण किए हैं। उसी के साथ दोस्तों नीति निर्देशक तत्वों के साथ साथ हमने दूसरी चीजें क्या ग्रहण की है, यहां पर राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया पद्धति ऑब्लिक राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए जो निर्वाचक मंडल की जो व्यवस्था है वो भी हमने आयरलैंड के संविधान से ही एक्सेप्ट की है दोस्तों। इसी के साथ मैं आपसे बात करता हूं दोस्तों इसी परिदृश्य में, तो दोस्तों इसी के साथ साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका से हमने भारतीय संविधान संशोधन की शक्ति को प्राप्त किया है। इसी के साथ हमने अधिकांश देशों की शासन व्यवस्था यानी जापान से भी हमने दोस्तों यहां पर मैं बात करता हूं तो जापान से भी हमने क्या किया है, विधि के शासन की प्रक्रिया को एक्सेप्ट किया है। तो इन सभी चीजों के साउथ अफ्रीका से भी हमने कुछ ग्रहण किया है। तो इसी परिदृश्य को हम आगे बढ़ाते हुए दोस्तों आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान के प्रमुख अनुसूचियों की। और अनुसूचियों में बात करेंगे दोस्तों तो वर्तमान में जो हमारे भारतीय संविधान के अंदर जो अनुसूचियां हैं, अर्थात पूरा जो संविधान है वो पूरा का पूरा भाग और अनुसूचियों में बटा हुआ है। तो सबसे पहले अनुसूचियों की चर्चा करेंगे दोस्तों। अनुसूचियों के बारे में हम पढ़ते हुए चलेंगे कि किस अनुसूची में किस किस प्रकार का क्या क्या उपबंध तैनात है या मौजूद है या उनको रखा गया है दोस्तों। इसी परिदृश्य में हम बात करेंगे संविधान के प्रमुख अनुसूचियों की। और अनुसूचियों में हम बात करेंगे जो मूल संविधान था उसमें मात्र और मात्र आठ अनुसूचियां थी, लेकिन वर्तमान परिदृश्य में इसमें बारह अनुसूचियां हैं, अर्थात चार अनुसूचियां और जुड़ गई है दोस्तों। जी हां बिल्कुल। तो चर्चा करते हैं आज हम हमारे भारतीय संविधान की अनुसूचियों की। तो दोस्तों हम बात करते हैं भारतीय संविधान की अनुसूचियों की। जी हां दोस्तों, अनुसूचियां। तो पहली जो है हमारी, तो दोस्तों पहली जो अनुसूची है उसके बारे में बात करते हैं। प्रथम अनुसूची या पहली अनुसूची। इस पहली अनुसूची या प्रथम अनुसूची की अगर हम चर्चा कर रहे हैं दोस्तों, तो सबसे पहली चीज तो इस अनुसूची के अंदर दोस्तों क्या है कि सबसे पहले हमारे जो भारत के भारत के संघ व राज्य क्षेत्रों का वर्णन किया गया है।
भारतीय संविधान के प्रथम अनुसूची के अंदर दोस्तों मैं बात करूं तो प्रथम अनुसूची के अंदर भारत के संघ व राज्य राज्य या राज्य क्षेत्रों का क्या किया गया है दोस्तों, वर्णन किया गया। अब दोस्तों मैं बात करता हूं कि राज्य क्षेत्र यानी भारत का संघ, भारत संघ है यानी भारत राज्यों का संघ है। भारत मैं बात करता हूं तो भारत राज्यों का क्या है, संघ है। संघ का मतलब भारत अकेला भारत कैसे बना, यानी कि अगर मैं आज यहां इस जयपुर के अंदर खड़ा हूं और यहां से 500 किलोमीटर आगे जाता हूं तो दोस्तों मैं बात करता हूं कि मैं गुजरात के अंदर खड़ा हूं, और अगर उससे भी मैं 500 किलोमीटर आगे जाता हूं तो दोस्तों मैं बात करता हूं कि मैं कहां खड़ा हूं, महाराष्ट्र के अंदर। दोस्तों उससे भी आगे मैं जाता हूं तो तमिलनाडु और कर्नाटका में खड़ा हूं। तो दोस्तों भारत संघ कब बना? भारत जब 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश जब एक साथ मिलते हैं तो भारत का संघ का निर्माण होता है। तो दोस्तों भारत क्या है? भारत राज्यों का संघ है। अर्थात इस बात की जो उल्लेख है जो हमें मिलता है दोस्तों वो हमारे भारतीय संविधान के आर्टिकल 1 से लेकर के और आर्टिकल 4 तक हमें इस संघ सूची या राज्यों के अधिकार क्षेत्र के बारे में प्राप्त होता है। तो भारत के संघ व राज्य क्षेत्रों का वर्णन किया गया है। तो दोस्तों इसी के अंदर कहा गया गया है कि, कि नए राज्यों का निर्माण, नए राज्यों का निर्माण किया जाएगा। इसी के अंदर नए राज्यों का निर्माण प्लस राज्य की सीमाओं को, राज्य की सीमाओं का निर्धारण व राज्य की सीमाओं में वृद्धि, परिवर्तन, सॉरी परिवर्तन आदि जो कार्य करने की जो शक्तियां हैं दोस्तों, भारत के संघ व राज्य क्षेत्रों का वर्णन किया गया है। नए राज्यों का गठन तथा राज्यों की सीमाओं का क्या किया गया है, निर्धारण किया गया है, राज्य की सीमाओं में परिवर्तन किया गया है। तो ये सारे के सारे जो उपबंध है दोस्तों ये हमें प्रथम अनुसूची में दिखाई पड़ते हैं दोस्तों। जी हां बिल्कुल, हम बात करते हैं प्रथम अनुसूची के अंदर राज्यों की सीमाओं का क्या निर्धारण, राज्य की सीमाओं का निर्धारण। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि संघ में नए राज्यों का जो गठन किया जाता है, अर्थात संघ के अंदर नए राज्यों का जो गठन है वो भी संघ में नए राज्यों का गठन, ये भी दोस्तों इसकी भी प्रक्रिया कहां मौजूद है? प्रथम अनुसूची के अंदर मौजूद है। इसी के साथ हम बात करते हैं इसकी कुछ और कड़ियों की। तो दोस्तों इसी कड़ी के तहत यहां पर बात करते हैं उनहत्तरवें संविधान संशोधन, उनहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे के आधार पर दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित किया गया और सत्तरवें संविधान संशोधन के तहत इन्हें राज्य का दर्जा दिया गया और भारतीय संविधान के रूप में क्या किया गया, भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन में दोस्तों इसको क्या कर दिया गया, शामिल कर दिया गया। मैं हाँ जी बिल्कुल बात करते हैं, इसकी भी चर्चा करेंगे दोस्तों। दूसरा है दोस्तों यहां पर भारतीय संविधान के, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 द्वारा जम्मू कश्मीर को भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 द्वारा जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाना। ये सारी की सारी जो प्रक्रियाएं हैं दोस्तों, ये आर्टिकल यानी भारतीय अनुसूची पहली में की जाएगी। दोस्तों इसी के साथ हम बात करते हैं किसी राज्य को केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया जाना। ये सारी की सारी प्रक्रियाएं दोस्तों क्या है, अनुसूची एक में, यानी अनुसूची एक में वर्णित है। तो प्रथम अनुसूची के अंतर्गत दोस्तों क्या किया गया है, तो इस प्रथम अनुसूची का जो उल्लेख है, उल्लेख कहां से कहां तक मिलता है इस, इस प्रथम अनुसूची का, इसका जो उल्लेख है अनुच्छेद एक से चार तक मिलता है। कहां तक मिलता है दोस्तों? अनुच्छेद एक से और चार तक इसका क्या मिलता है, इसका उल्लेख मिलता है। जी हां दोस्तों, इसी के साथ हम बात करते हैं उनहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे के आधार पर दोस्तों क्या किया गया, दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित कर दिया गया। इसी के साथ भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 द्वारा जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया। दोस्तों इसी के साथ किसी राज्य को के केंद्र शासित, किसी राज्य को केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया जाना तथा इसके साथ अनुसार ही किया जा सकता है। इसी के साथ मैं बात कर रहा हूं दोस्तों, अनुच्छेद 104 तक इसका उल्लेख मिलता है, अर्थात भारतीय संविधान के आर्टिकल 1 से और 4 तक दोस्तों क्या होता है, इसका उल्लेख वास्तविक रूप से हमें प्राप्त होता है। तो यह है हमारा प्रथम अनुसूची, अर्थात पहला प्रथम अनुसूची, और इस अनुसूची के अंतर्गत राज्यों का, संघ राज्य क्षेत्रों का वर्णन मिलता है। पहली सूची के अनुसूची के तहत राज्यों के वर्णन और उससे संबंधित जो प्रावधान है वो डिसाइड किए गए हैं दोस्तों। इसी के साथ हम बात करते हैं दूसरा, दूसरी अनुसूची। इस दूसरी अनुसूची के अंतर्गत दोस्तों क्या किया गया है, इस दूसरी अनुसूची में यानी कि यहां पर दूसरी अनुसूची का उल्लेख मिलता है और दूसरी अनुसूची में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, न्यायाधीश, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश तथा महान्यायवादी महान्यायवादी। और महान्यायवादी के बाद में दोस्तों बात करते हैं हम यहां पर भारत के नियंत्रक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक व आदि पदाधिकारियों पदाधिकारियों पदाधिकारियों, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक व आदि पदाधिकारियों के वेतन, भत्ते व पेंशन से संबंधित वेतन, भत्ते व पेंशन से संबंधित प्रावधानों का उल्लेखित किया गया है।
जी हां दोस्तों, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, महान्यायवादी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक तथा आदि पदाधिकारी, जितने भी पदाधिकारी हैं उन पदाधिकारियों के जो वेतन भत्ते व पेंशन के जो प्रावधान है वो हमारी दूसरी अनुसूची में दोस्तों क्या है, वर्णित है। अर्थात यहां तक कि जो प्रधानमंत्री के जो वेतन भत्ते हैं उनके जो निर्धारण की जो प्रक्रिया है, यहां तक कि केंद्रीय मंत्री जितने भी हमारे, उन केंद्रीय मंत्रियों के दोस्तों यहां पर जो जितने भी वेतन भत्ते हैं वो सारे के सारे दोस्तों संविधान की दूसरी अनुसूची में वर्णित है, अर्थात दूसरी अनुसूची में वर्णित की गई है दोस्तों। जी हां बिल्कुल, मैं बात करता हूं तो यहां पर दोस्तों राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, न्यूनतम न्यायालय के न्यायाधीश, महान्यायवादी, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक आदि पदाधिकारियों के वेतन भत्ते से संबंधित प्रावधानों को उल्लेखित किया गया है दोस्तों यहां पे। ठीक है, इसी के साथ हम आगे चर्चा करते हैं दोस्तों। तीसरी हमारी अनुसूची है, तीसरी अनुसूची की तीसरी अनुसूची की बात करते हैं दोस्तों। तो तीसरी अनुसूची में हमने यहां देखा कि हमारे यहां पर संसद सदस्य, विधानसभा सदस्य और केंद्रीय मंत्री जितने भी हैं, अर्थात हमारे देश की संसद के सदस्य, केंद्रीय मंत्री, राज्य विधानमंडल के सदस्य, व न्यायाधीशों के संसद के सदस्य, केंद्रीय मंत्री, राज्य विधानमंडल के सदस्य व न्यायाधीशों के जो शपथ शपथ प्रक्रिया का उल्लेख उल्लेख किया गया है। अर्थात ये सदस्य सदस्य अर्थात ये सदस्य तीसरी अनुसूची में वर्णित वर्णित प्रक्रिया के अनुसार ही। अनुसूची में वर्णित प्रक्रिया वर्णित प्रक्रिया के अनुसार ही। पद एवं गोपनीयता की। शपथ ग्रहण करेंगे। क्या करेंगे दोस्तों? ये जो लोग हैं, ये सदस्य तीसरी अनुसूची में वर्णित प्रक्रिया के अनुसार ही पद एवं गोपनीयता की शपथ ग्रहण करेंगे दोस्तों। हाँ जी बिल्कुल, यहाँ पर डिसाइड किया गया इस बात को पूर्ण रूपेण। दोस्तों मैं एक चीज और आपको बताना चाहता हूँ कि एक तो हमारे भारत के राष्ट्रपति पहला, दूसरा हमारे भारत के उपराष्ट्रपति दो, और तीसरा है हमारे भारत के राज्यपाल। तो इन तीनों की जो शपथ प्रक्रिया है, शपथ प्रक्रियाओं का जो उल्लेख है, ये विभिन्न आर्टिकलों में दिया गया है, ना कि तीसरी अनुसूची में। जी हाँ बिल्कुल दोस्तों, ये थोड़ा ध्यान रखने की बातें हैं कि यहाँ पर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल, इन तीनों की जो शपथ प्रक्रिया है वो उनके अनुच्छेदों में ही दी गई है, ना कि आर्टिकल, ना कि तीसरी अनुसूची में। जी हाँ बिल्कुल दोस्तों, इसी के साथ हम बात करते हैं चौथी अनुसूची की।
चौथी अनुसूची दोस्तों, इस चौथी अनुसूची का जो उल्लेख है हमारे भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची का जो उल्लेख है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 244, अनुच्छेद 244 एक में किया गया है। यहां पर क्या किया गया है दोस्तों, 244 एक में इनका प्रावधान किया गया है। यहां पर क्या किया गया है दोस्तों, यहां पर दोस्तों क्या किया गया है, इस, इस दो सौ चौवालीस एक के तहत ये क्या किया गया है कि राज्यों में, राज्यों में राज्यों की जनसंख्या, राज्यों में राज्यों की जनसंख्या के आधार पर, राज्यों में राज्यों की जनसंख्या के आधार पर, यानी जनसंख्या का जो क्षेत्र है, राज्यों की जनसंख्या यानी जनसंख्या के आकार के आधार पर राज्यों में राज्यसभा, राज्यों में राज्यसभा सीटों का आवंटन किया गया है। राज्यसभा, राज्यों में राज्यसभा सीटों का क्या किया गया है, आवंटन किया गया है, बंटवारा किया गया है। किसके आधार पर? अर्थात राज्यों में राज्यों की जनसंख्या के आधार पर राज्यों में राज्यसभा सीटों का आवंटन किया गया है, अर्थात राज्यसभा सीटों को बांटा गया है। अर्थात यहां पर यह डिसाइड किया गया है कि जिस क्षेत्र की जनसंख्या जितनी ज्यादा होगी उन राज्यों को उतना ही राज्यसभा में प्रतिनिधित्व दिया जाएगा। यानी जिस क्षेत्र की जनसंख्या जितनी होगी उन्हीं को उनके आवंटन के आधार पर क्या किया गया, राज्यसभा सीटों का आवंटन कर दिया गया, अर्थात राज्यसभा सीटों में बांट दिया गया। जहां ज्यादा है वहां ज्यादा, जहां कम है वहां कम, जहां पर बिल्कुल भी नहीं है वहां पर एक, कुछ भी करके सबको इस जनसंख्या के आधार पर राज्यसभा सीटों का आवंटन जो किया गया है उसका जो उल्लेख मिलता है दोस्तों वो चौथी अनुसूची में मिलता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सबसे ज्यादा सर्वाधिक जो सीटें हैं, सर्वाधिक सीटें, तो सर्वाधिक राज्य जो सर्वाधिक राज्यसभा सीटें जो है दोस्तों वो है उत्तर प्रदेश के अंदर, उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश के अंदर जो सीटें हैं दोस्तों वो कितनी है, वो है थर्टी वन, इकतीस सीटों का निर्धारण। निर्धारण। कितनी सीटों का निर्धारण? इकतीस सीटों का निर्धारण किया गया है। उसी के साथ मैं बात करता हूं दोस्तों राजस्थान की, तो राजस्थान में जनसंख्या के आधार पर, राजस्थान में जनसंख्या के आधार पर दस सीटों का निर्धारण। जी हां दोस्तों, कितनी सीटों का निर्धारण? दस सीटों का निर्धारण किया गया है। हां जी बिल्कुल दोस्तों, तो यहां पर कितनी सीटों का निर्धारण किया गया है? दस सीटों का निर्धारण किया गया है। इसी के साथ हम आगे बात करते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और पांचवी अनुसूची की बात करते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों पांचवी, और पांचवी अनुसूची की बात करते हैं दोस्तों, तो पांचवी अनुसूची की हम बात करते हैं तो पांचवी अनुसूची में यह डिसाइड किया गया है अनुसूचित जाति, जाति व अनुसूचित जनजाति के जनजाति के के क्षेत्रों में अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति के क्षेत्रों में प्रशासन व नियंत्रण का प्रावधान। अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति के क्षेत्रों में प्रशासन व नियंत्रण का जो प्रावधान है वो पांचवी अनुसूची में उल्लेखित, पांचवी अनुसूची में उल्लेखित किया गया है। और इसका जो उल्लेख मिलता है दोस्तों ये भारतीय संविधान के आर्टिकल 244 एक में मिलता है तथा इसका उल्लेख, इसका जो उल्लेख मिलता है दोस्तों ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ चौवालीस एक में इससे वर्णित किया गया है। क्या किया गया है दोस्तों? भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ चौवालीस एक में इसे क्या किया गया है? वर्णित किया गया है। इसी के साथ हम बात करते हैं दोस्तों, इससे थोड़ा सा मिटाना पड़ेगा, ये गलत है, और ये अनुच्छेद चार एक में इसका वर्णन दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, सॉरी, थोड़ा सा चार एक में किया गया इसका वर्णन। हाँ, पांचवी अनुसूची, अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति के क्षेत्रों में प्रशासन व नियंत्रण का प्रावधान पांचवी अनुसूची में उल्लेखित किया गया है। उल्लेख अनुच्छेद दो सौ चौवालीस एक में इसे वर्णित किया गया है दोस्तों। इसी के साथ हम आगे बात करते हैं और अब बात करते हैं छठी अनुसूची की। छठवीं अनुसूची की। तो दोस्तों छठी जो अनुसूची है इसका जो उल्लेख है, इसका उल्लेख मिलता है अनुच्छेद दो सौ चौवालीस टू के अंदर, अर्थात इसका जो उल्लेख है दोस्तों वो दो सौ चौवालीस टू के अंदर तथा दो सौ पिचहत्तर डू के अंदर मिलता है। यहां पर क्या तय किया गया दोस्तों? यहां पर कहा गया है कि अनुसूचित क्षेत्रों से संबंधित, अनुसूचित क्षेत्रों, अनुसूचित क्षेत्रों, अनुसूचित क्षेत्रों में जैसे असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर आदि क्षेत्रों में प्रशासन करने का वर्णन किया गया है। अर्थात यहां पर अनुसूचित अनुच्छेद दो सौ चौवालीस टू, अनुच्छेद दो सौ पिचहत्तर दो, अनुसूचित क्षेत्रों में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर आदि क्षेत्रों में प्रशासन करने का वर्णन किया गया है। अर्थात आदिवासी क्षेत्रों में आदिवासी क्षेत्रों में प्रशासन व नियंत्रण व उनके विकास उनके विकास संबंधी प्रावधानों का उल्लेख किया गया है। यानी आदिवासी जो जितने भी हमारे राज्य हैं उन आदिवासी क्षेत्रों की प्रशासन संबंधी जो जानकारियां हैं, प्रशासन संबंधी जो कार्य है, उनके संबंधित जो मैंने आपको बताया था कि दोस्तों राज्य जो राष्ट्रपति है वो एक व्यक्ति को इन इन क्षेत्रों के विकास के लिए क्या कर सकता है, नियुक्त कर सकता है। इसी के साथ मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इन क्षेत्रों के विकास के लिए जो प्रमुख जिम्मेदारी होती है वो भारत के जिन राज्यों के राज्यपालों की भी होती है दोस्तों। तो वो आदिवासी क्षेत्रों में प्रशासन व नियंत्रण की संबंधी प्रावधानों का उनके विकास व विकास संबंधी प्रावधानों का उल्लेख किया गया है।
तो दोस्तों इस कड़ी को अब हम यहीं समाप्त करते हैं और कल वापस से आप लोगों के साथ वापस मिलेंगे एक इसी कड़ी की परंपरा को आगे बढ़ाते हुए। तो दोस्तों जो हमारी छह अनुसूचियां थी इनके बारे में हमने चर्चा की। तो दोस्तों नेक्स्ट जो अनुसूचियां हैं उनके बारे में दोस्तों कल हम चर्चा करेंगे विस्तृत रूप से, अर्थात इसकी जो विस्तृत रूप से जो जानकारी है वो हम आप लोगों तक उपलब्ध करवाएंगे। तो दोस्तों बने रहिएगा आप लोग हमारे साथ, हम आपके अपने यूट्यूब चैनल के साथ। दोस्तों हम तो दोस्तों हम विदा लेते हैं आप लोगों के साथ। तो दोस्तों कल वापस पुनः मिलते हैं इसी वक्त इसी समय और इसी प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए दोस्तों। तो जय हिंद, जय भारत दोस्तों।